हाय गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। Welcome back to new Gameplay. आज हम लोग फिर से खेलने वाले हैं Minecraft पॉकेट एडिशन और आज हम लोग ढूंढने वाले हैं जितने हो सकता है उतने diamonds को। तो यार बिना किसी देरी के मैं सारी की सारी ऑफलाइन तैयारी कर चुका हूँ। आपको भी दिखा देता हूँ कि मैं ऑफलाइन घर के बाहर का नज़ारा क्या-क्या किया हूँ। जो भी घर के सामने जो भी पहाड़ी थी मैंने उसको क्लियर कर चुका हूँ यहाँ पे, क्योंकि अगली वीडियो में यहाँ पे मैं कुछ बनाने वाला हूँ। क्या बना रहा हूँ ये नहीं बताऊँगा, अगली वीडियो में आप खुद देख लेना। तो यार आज की माइनिंग यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे दो caves देखी है तो वहाँ पे जाएंगे हम लोग। और मैंने यहाँ पे आके एक एलएमजी करने की कोशिश करता हूँ जो कि नाकाम हो चुकी है एलएमजी मेरी। और यहाँ पे आके मैंने जहाँ पे देखा था पहले के वहाँ पे कुछ नहीं है। अभी मैंने यहाँ पे एक बड़ी वाली cave देखी थी तो इसलिए मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। आके मैंने यहाँ पे फिर से नाकाम कोशिश की मैं एलएमजी करने की। और यहाँ पे cave में बहुत सारे ये मॉब्स होंगे, इसलिए मैं यहाँ पे गेम को पीस पे किया हूँ क्योंकि मैं नूबड़ा हूँ यार इस वाली गेम में। अगर मैं नूबड़ा नहीं होता ना, सच्ची बता रहा हूँ, हार्डकोर पे खेलता। और मोबाइल पे आपको भी पता है हार्डकोर खेलना हो या कुछ मॉब्स को मारना कितना मुश्किल होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे पीसफुल किया हूँ। अभी कोई भी बच्चा कमेंट पे आके ये नहीं लिखेगा कि भैया भैया आपने क्रिएटिव पे चले गए, आपने चीटिंग किया, पार्टिंग किया। भाई कुछ नहीं किया हूँ सालों, सुन लो, बस डिफ़िकल्टी को नॉर्मल किया हूँ। और यहाँ पे मैं आके सारा का सारा जो भी आयरन दिखता है ना, पहले उसको माइनिंग करता हूँ। और ये 1.19 में या कुछ न्यू में कुछ आया है जो कि सेम टू सेम डायमंड के जैसा लगता है। मैं जहाँ पे भी देखता हूँ ना, लगता है कि मैं वही देख रहा हूँ। यहाँ पे इतना सारा आयरन मिलता है मेरे को। और मैं वीडियो बहुत लंबी हो चुकी थी इसलिए मैं कट कट करके बनाया हूँ। और यहाँ पे मैंने फास्ट फॉरवर्डिंग भी किया है, कोई भी यहाँ पे चीटिंग नहीं है कि क्रिएटिव मोड पे जाके आप फास्ट फास्ट चल रहा है। भाई कुछ नहीं किया हूँ, बस एडिटिंग में जो वीडियो है उसको मैंने फास्ट किया है ताकि कोई भी बोरिंग ना पार्ट मैं दिखा पाऊँ। और यहाँ पे मेरे को गोल्ड भी मिल जाता है, पहला गोल्ड जो कि मैंने ये किया है यहाँ पे माइनिंग। और यहाँ पे लैपिस लजुली भी मिल जाता है मेरे को, वो भी कर लेता हूँ। जो भी मिलता है ना मेरे को सब कुछ मैं यहाँ पे आज माइनिंग करने वाला हूँ। और यहाँ पे अगर मैं सच्ची बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे मेरा गेम डिफ़िकल्टी नॉर्मल या हार्ड होता ना, फटके चार हो जाती। और यहाँ पे आते ही मेरा इस वाले वर्ल्ड का पहला डायमंड मैं यहाँ पे माइनिंग करने वाला हूँ। इतनी खुशी हो रही है ना, क्या ही बताऊँ। इसके बाद मैं अगले पचास भी डायमंड कर लूँ ना माइनिंग, उतनी खुशी नहीं होगी जितनी मेरे को पहले डायमंड में मिली थी। और यहाँ पे रेडस्टोन को भी नहीं छोड़ता मैं, और यहाँ पे जितना भी गोल्ड मिलता है, आयरन मिलता है, उसको सबको भी मैं माइनिंग करने वाला हूँ, ताकि इन फ्यूचर जाके मेरे को कुछ भी चीज़ की कमी ना हो। इस वाले केव के अंदर इतने केव्स है ना, क्या ही बताऊं। यहाँ पे आने के बाद मेरे को फिर से diamonds मिल जाते हैं। और मैंने पहले भी डायमंड वहाँ पे मैंने माइनिंग किया और मैंने रिकॉर्डिंग ऑन करना भूल चुका था, और रिकॉर्डिंग ऑन ना करने की वजह से मैं वहाँ पे वापस से उसको प्लेस करके तो नहीं तोड़ सकता। यहाँ पे मैं वापस घर जाने की ट्राई कर रहा था ताकि कुछ चीज़ें चाहिए मेरे को वो वापस से लेके आऊँ। और यहाँ पे इतने सारे केव्स है ना, एक ही बड़ी केव के अंदर, क्या ही बताऊं। मैंने भटकते भटकते मेरे को लगता है कि मैंने एक ही जगह चार बार गया हूँ, उतने बार गया था। यहाँ पे मैंने लावा पूल देखा और पहली फुर्सत में लावा को मैंने ऑक्सीडियन पे कन्वर्ट कर लिया, ताकि जो भी मेरे को नेदर में जाना होगा तो मैं यहाँ से ही अभी डायमंड भी मिल चुके हैं बोल के माइनिंग कर लूँगा। लेकिन मेरे पास उतनी लकड़ी नहीं थी कि मैं यहाँ पे एक पिकैक्स बनाऊँ। और यहाँ पे जाते जाते मेरे को ग्रावल मिल रहा था, तो मैंने ग्रावल पूरा का पूरा माइनिंग कर लिया ताकि जाके मैं वहाँ पे फ्लेक्चर बना दूँ, जो भी है वो लकड़ियाँ वहाँ बेचने वाले को उसको बना के मैं वहाँ पे जॉब दे दूँ। और यहाँ पे आते ही मेरे को एक ज़ॉम्बी स्पॉनर मिला था और मेरे को यहाँ पे चेस्ट में इतने सारे लूट मिला है ना, अक्वा इन्फिनिटी वन मिला है, पावर टू की बुक मिली है और आयरन्स भी मिल चुके थे। और वहाँ से दूसरे वाले चेस्ट में कुछ उतना खास नहीं था, इसलिए मैंने कट कर दिया। अभी ऊपर आके देखा तो यहाँ पे बस मेरे को एक ही लग रहा था कि मैं पहली फुर्सत में ऊपर जाऊं और लकड़ी लेके बहुत सारे स्टोन के पिकैक्स लेके आऊं। अभी यहाँ पे केव्स में ऐसे ही भटकता रहूँगा ना, diamonds के नाम पे मेरे को कद्दू भी कुछ नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये इतनी बड़ी केव है, मेरे को भी नहीं पता कि कब ख़त्म होगी। तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले ऊपर जाके मैं बहुत सारे पिकैक्स लेके आऊँगा, स्टोन के पिकैक्स, और बना के एक स्ट्रिप माइनिंग करूँगा। एक दो जगह मैंने स्ट्रिप माइनिंग किया है और रिकॉर्डिंग ऑन करना इसलिए मैं छोड़ दिया था क्योंकि मेरे मोबाइल पे चार्ज नहीं था।
और यार मैं जब भी रिकॉर्डिंग करता हूँ मेरे बगल के घर में सीटियाँ बजती है कुकर की, मेरे को भी नहीं पता, जब भी मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ तब भी ये चीज़ होती है। और यहाँ पे मैं ऑफलाइन में जब खेल रहा था मेरे को बहुत सारे diamonds मिल चुके थे, मैंने रिकॉर्डिंग नहीं किया और यहाँ पे बच्चों की वजह से मैंने फिर से रिकॉर्डिंग ऑन किया हूँ, वरना बच्चे कमेंट पे आके यही बोलेंगे भैया भैया आप चीटिंग किए हो, आप क्रिएटिव से लिए हो। भाई मैंने क्रिएटिव पे नहीं लिया। और यहाँ पे मैंने फास्ट फॉरवर्डिंग किया, फिर से बता रहा हूँ कोई भी यहाँ पे मैं क्रिएटिव पे जाके फास्ट नहीं किया हूँ। यहाँ पे स्ट्रिप माइनिंग किया था बहुत लंबा और यहाँ पे मेरे को कम मिले थे, तो इसलिए मेरे दोस्त को मैंने कॉल किया और उसको पूछा कि कौन से एक्सिस में यहाँ पे आपको diamonds मिलेंगे, कोऑर्डिनेट बता। भाई ने बताया कि माइनस फिफ्टी एट से माइनस फिफ्टी सेवन या फिफ्टी सिक्स पे बहुत मिलते हैं। तो मैंने दोस्त की बात सुन के वहाँ पे चला गया माइनिंग करने के लिए। सच्ची बता रहा हूँ, कभी भी अपने कमीने दोस्तों की बात सुनना मत, क्योंकि वहाँ पे जाने के बाद मेरे को बेडरॉक के अलावा कुछ नहीं मिला। जितना भी मैंने स्ट्रिप माइनिंग किया है ना, वहाँ पे मेरे को बहुत सारे कम मिले। वहाँ पे एक स्ट्रिप माइनिंग की थी, अभी जो मैंने बताया ना कि मेरे दोस्त ने बताया, वही कोऑर्डिनेट्स पे आके मैंने यहाँ पे माइनिंग किया और माइनिंग करने के बाद diamonds मेरे को बहुत कम मिले और यहाँ पे लावा मिल चुका था, तो इसलिए मैंने सोचा कि चार्ज भी ख़त्म होने वाला है तो ख़त्म कर दूँ, जो भी माइनिंग होगी बस इतने ही करूँगा, अगली वीडियो में देखा जाएगा। और यहाँ पे मैं आखिरी जो भी डायमंड था उसको ले रहा हूँ और इसके बाद यहाँ से मैं निकल चुका था, क्योंकि फ़ोन में भी चार्ज नहीं था, इसलिए मैंने सोचा कि फ़ोन स्विच ऑफ होने से पहले मैं घर पे चला जाऊँ और जाके जो भी मैं एक पिकैक्स बनाऊंगा उसके अंदर जल्द से जल्द एक विलेजर के पास फॉर्चून 3 खरीद के वहाँ पे मैं एक पिकैक्स बना लूँगा, ताकि अगली बार मैं diamonds को आऊँगा ना तो मेरे को बहुत सारे diamonds मिल जाएंगे। और यहाँ पे मैं भटकती आत्माओं की तरह तो भटक लिया diamonds ढूंढने के लिए, अभी जाने के लिए मैं रास्ता भूल चुका था, इसकी वजह से मैंने सोचा कि यहाँ से अभी मैं स्ट्राइट डिग करके ऊपर चला जाता हूँ, वो वहाँ पे जाके मैं ढूंढ लूँगा मेरा विलेज। और यहाँ पे आने के बाद मैं तो पहले रीसेट पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ, क्योंकि अगर मर भी गया ना तो यहीं पे ज़िंदा हो जाऊँगा। और पहले मैं जो भी माइनिंग करके चीज़ें लेके आई थी उसको चेस्ट पे रख देता हूँ और जो भी आयरन मैंने माइनिंग किया था उसको पकने रख देता हूँ ताकि आयरन इंगट बन जाए। और यहाँ पे मैं जो भी टूल्स थे उसको पहले बनाता हूँ, पिकैक्स को बनाता हूँ, पहली डायमंड पिकैक्स, और साथ ही साथ एक एक्स को भी बना लेता हूँ, एक स्वॉर्ड को भी बना लेता हूँ। और फुल आर्मर बनाने के लिए मेरे को बस दो ही diamonds कम पड़ गए थे, इसलिए मैं बूट्स को नहीं बना पाया।
और यहाँ पे आप मेरा डायमंड आर्मर देखने से पहले सनसेट व्यू को देखना यार, क्या ही ज़बरदस्त दिख रहा है भाई साहब, एकदम नेक्स्ट लेवल। और ये रहा मेरा डायमंड आर्मर। और यार मैं और मेरे दोस्तों ने एक सर्वर बनाया है जावा वाला, जो कि हम लोग पॉकेट एडिशन में भी कनेक्ट करके खेल सकते हैं। और यहाँ पे जो भी अचीवमेंट्स कंप्लीट होंगे यहाँ पे शो नहीं करेगा नोटिफिकेशन, लेकिन वहाँ पे शो करेगा। और मैंने वहाँ पे ऑलरेडी काम शुरू कर चुका हूँ और जो भी बोरिंग पार्ट्स होते हैं ना उसको मैंने ऑलरेडी ऑफलाइन ही कर चुका हूँ। और वहाँ पे कोई भी हम लोग पीसफुल भी नहीं कर सकते, ना ही कुछ क्रिएटिव कुछ भी नहीं कर सकते यार वो सर्वर को। तो अगली वीडियो वही सर्वर की आएगी minecraft की। तो यार बस आज के लिए इतना ही है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो और minecraft जो भी खेलता है दोस्त उसको शेयर करना ये वाली वीडियो को। तो यार चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, गुड बाय।